मेडिकल से जुड़ी सभी लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए health tips medical knowledge YouTube channel को।
वेलकम दोस्तों, हमारे YouTube channel health tips medical knowledge में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। दोस्तों मैं हूं हेमंत और आपके लिए लेके आया हूं आज दिल्ली एम्स के रिजल्ट के बारे में हम बात करने वाले हैं। दिल्ली AIIMS 2020 NORCET का रिजल्ट डिक्लेयर हो चुका है और हम बात करने वाले हैं कि नॉर्सेट के रिजल्ट के कुछ जो पॉइंट्स हैं उनको हम समराइज करेंगे, क्या क्या माइंड में हमें रखने हैं। दोस्तों अगर आप इस रिजल्ट को डाउनलोड करना चाहते हैं तो जो एम्स की वेबसाइट है W W dot AIIMS exam dot O R G पर आप जाकर वहां से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। बात कर लेते हैं जो रिजल्ट है, ये 18 जनवरी को रिजल्ट निकला है और इसमें किस किस एम्स के बारे में, AIIMS Delhi, AIIMS Bathinda, AIIMS Bhopal, AIIMS Bhubaneswar, AIIMS Deoghar, AIIMS Gorakhpur, AIIMS Jodhpur, AIIMS Kalyani, AIIMS Mangalagiri, AIIMS Nagpur, AIIMS Patna, AIIMS Raebareli, AIIMS Raipur, ठीक है, एम्स ऋषिकेश, एम्स तेलंगाना, एम्स बिलासपुर, ठीक है, इन सब की इसके अंदर सीट्स हैं। ये जिन जिन का रिजल्ट है, जिन लोगों ने जो जो डेट थी ऑनलाइन काउंसलिंग कराने की, उन लोगों ने इसके अंदर भाग लिया, उनके लिए सीट अलॉट्स हुई है। तो आप इसके रिजल्ट को देख सकते हैं और जो भी रूल्स थे यहाँ पर दिखाया गया है कि किसके अनुसार इसकी निकाला है। According to provisional allocation institute has been done on basis NORCET rank, जो नॉर्सेट की रैंक है उसके आधार पर इस रिजल्ट को निकाला गया है। आप देख सकते हैं, अपना रिजल्ट भी देख सकते हैं। यहाँ पर आपको जो सीट्स मिली है, इधर आपका जो एम्स का नाम होगा, मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। इधर आपका रोल नंबर है यहाँ पर, और यहाँ पर आपकी रैंक होगी ओवरऑल रैंक, और यहाँ पर आपका जो इंस्टीट्यूट है उसका नाम होगा। यानी कि जो आपने प्रेफरेंस दिया है, जो आपने फर्स्ट प्रेफरेंस दिया है वो आपको यहाँ पर मिला है। अगर फर्स्ट प्रेफरेंस आपका खाली नहीं है तो सेकंड प्रेफरेंस मिला है, और सेकंड प्रेफरेंस भी आपका खाली नहीं है तो थर्ड प्रेफरेंस आपको मिला है। जब आपने चूज किया होगा उस टाइम पे जैसे जैसे इंस्टीट्यूट का नाम आपने चूज किया, जैसे फर्स्ट आपने एम्स जोधपुर कर लिया, सेकंड आपने एम्स रायपुर कर लिया, थर्ड आपने एम्स भोपाल कर लिया, तो आपको आपकी रैंक अच्छी है तो आपको एम्स जोधपुर मिला। अगर एम्स जोधपुर नहीं मिला तो एम्स रायपुर मिलेगा, एम्स रायपुर नहीं मिला तो एम्स भोपाल मिलेगा। तो इसी प्रकार से ये पूरा रिजल्ट निकाला गया है। देख लेते हैं इसके जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। ऐसे जो सारा रिजल्ट पूरा डिक्लेयर हो चुका है। आप इस रिजल्ट को इसकी वेबसाइट, ऑफिशियल वेबसाइट W W dot AIIMS exam dot O R G से इसे डाउनलोड कर सकते हैं। अब इसके जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो हमें ध्यान में रखने हैं उनके बारे में अपन चर्चा करने वाले हैं, वीडियो में बने रहिएगा। देखते हैं क्या है, कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देखो अब यहाँ पर आप जो रिजल्ट है उसके एंड में आ जाइए। एंड में सबसे बड़ी खुशखबरी तो आपके लिए कि इसमें इंटरव्यू नहीं है डीओपीटी रूल के अनुसार।
बात कर लेते हैं अपन यहाँ पर जो ये जो रिजल्ट है, ये आपको लिखा होगा, यहाँ पे पढ़ने में आ रहा होगा आपको लिखा है प्रोविजनल। तो ये जो रिजल्ट है वो प्रोविजनल है। प्रोविजनल का मतलब जानते हो कि अभी इन सबके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे और किसी के अगर डॉक्यूमेंट में या फिजिकल में किसी की कोई प्रॉब्लम है तो उसको कैंसिल किया जा सकता है उसके अपॉइंटमेंट को। इसका मतलब ये नहीं कि उसका रिजल्ट में नाम आ गया तो उसको जॉब मिल गई है। समझ में आ गया? जो भी आपको जो क्राइटेरिया है, आपको जो जितना भी क्राइटेरिया वो एडवर्टाइजमेंट नंबर यानी कि जो नोटिस निकला था उसके अनुसार फुलफिल करना होगा। यानी आपका रजिस्ट्रेशन भी होना चाहिए, अगर आपका रजिस्ट्रेशन नहीं है उसके अनुसार, या फिर आपके कोई भी प्रॉब्लम है तो आपको कैंडिडेचर आपका कैंसिल किया जा सकता है। आपको एडवर्टाइजमेंट को पढ़ लेना है, उसमें क्या क्या क्राइटेरिया मांगा था उस क्राइटेरिया को फुलफिल करना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट बात कर लेते हैं अपन यहाँ पर जो नेक्स्ट पॉइंट है उसमें क्या लिखा है, जो भी आपका इंस्टीट्यूट अलोकेट किया गया है, ठीक है, वो नॉर्सेट की रैंक के अनुसार to online application allocation of institute, यानी कि जो आपने जो रैंक की अनुसार ही आपको इंस्टीट्यूट मिला है। ठीक है, बात कर लेते हैं नेक्स्ट, जो पी पी डब्ल्यू जो फिजिकल हैंडीकैप जो कैंडिडेट्स हैं, ठीक है, जो उनका जो फिजिकल हैंडीकैप जो है उसका मेन इंपॉर्टेंट बात यह है कि उनका जो एग्जामिनेशन होगा, ठीक है, उसके अनुसार ही उनको अलॉट किया जाएगा। कहने का मतलब है कि उसके अनुसार ही उनको अलॉट होगा। अगर उनका फिजिकल हैंडीकैप का सर्टिफिकेट है और उसके अंदर कोई प्रॉब्लम है तो उनको क्या कर दिया जाएगा, उनको कैंसिल कर दिया जाएगा। तो उनका मेडिकल कमेटी जो वहाँ की इंस्टीट्यूट की जो कमेटी है वो डिसाइड करेगी कि उनका फिजिकली वो फिजिकल हैंडीकैप्ड है या नहीं है। नेक्स्ट बात करें अपन यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट क्या था, the appointment provisional selected strictly subject verification all original certificate of candidate, all original certificate eligibility criteria through the verified respective institute at a time of reporting and joining. If any false information found, stage of candidature will be cancelled and withdrawal. ठीक है, यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि जिन लोगों को इसमें अलॉट हो चुका है, ठीक है, यहाँ पर इंपॉर्टेंट बात है, जिन लोगों को अलॉट हो चुका है उनके भी ओरिजिनल जो डॉक्यूमेंट है वो वेरीफाई होंगे। कहाँ पर, जहाँ पर उनको एम्स मिला है। जैसे मान लो किसी को सपोज करो एम्स भोपाल मिल चुका है तो वहाँ पे उसके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट वेरीफाई होंगे। अगर उनके अंदर कोई प्रॉब्लम है तो उसको कैंसिल किया जा सकता है, उसके अपॉइंटमेंट को कैंसिल किया जा सकता है। नेक्स्ट बात करें अपन पांचवें नंबर की बात है, तो इसमें लिखा है कि जो आप इसे क्लेम नहीं कर सकते हैं कि मिनिस्ट, आप इसे क्लेम नहीं कर सकते कि हमें जॉब मिल चुकी है, यानी कि जो ये, ये जो, ये जो रिजल्ट है इसे आप क्लेम नहीं कर सकते हैं क्योंकि अभी आपके डॉक्यूमेंट्स बाकी है, जो आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होना बाकी है। इसका मतलब आप इसे क्लेम नहीं कर सकते कि हमें जॉब मिल चुकी थी और एम्स ने जॉब नहीं दी है।
नेक्स्ट बात करें अपन छठे नंबर का जो पॉइंट है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सबके लिए इंपॉर्टेंट है, इसको स्टार पॉइंट है। ये जो पॉइंट है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आपको क्या करना है, जितने भी प्रोविजनल सेलेक्टेड कैंडिडेट है उनको क्या करना है, माई पेज पर जाना है और उसको ओपन करना है और ऑप्शन में क्या करना है आपको स्कैंड कॉपी, जो आपकी स्कैन कॉपी वो भी किसमें, कलर में। यहाँ पर आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, ब्लैक एंड व्हाइट में मत कर देना, कलर में आपको अपलोड करना है। और कब इसकी डेट है, इसकी जो डेट है 21 जनवरी 2021 से, ठीक है, 27 जनवरी 2021 तक। यानी कि कहने का मतलब है आपके पास 4 दिन का टाइम है, ठीक है, 5 पीएम तक आपको इसको अपलोड करना है। अगर आपने अपलोड नहीं किया है समझ लो आपका कैंडिडेचर कैंसिल हो गया है, यानी कि आपको क्या है, आपको जॉब नहीं मिलेगी। तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट बात है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान में रख लेना, स्टार लगा लेना इसके ऊपर, ठीक है। इसके बाद बात कर लेते हैं अपन candidate who have been allotted institute mandatory required to select option accept offer within the date, ठीक है। यहाँ पर अगर किसी कैंडिडेट को इंस्टीट्यूट मिल चुका है तो उसको एक्सेप्ट का ऑप्शन को सेलेक्ट करना होगा। अगर उसने एक्सेप्ट के ऑप्शन को सेलेक्ट नहीं किया है तो समझ लो उसका कैंडिडेचर कैंसिल हो जाएगा। देखो अब मेरी बात सुनो, मैं बता देता हूं आपको, यहाँ पर दो ऑप्शन आएंगे, option first, option second. Option first का मतलब है accept to report join and do want participate subsequent round of institute allocation, ठीक है। यानी कि जिसको, मेरी बात सुनो, जिसने पहला ऑप्शन चुना था और उसको पहला ही ऑप्शन मिल चुका है, यानी कि मान लो सेलेक्ट सपोज करो आपने जब काउंसलिंग में आपको एम्स जोधपुर आपने चुना था और आपको एम्स जोधपुर मिल चुका है, तो आपको, आपको एक्सेप्ट का ही ऑप्शन क्लिक करना है। अगर आपने एक्सेप्ट का ऑप्शन को क्लिक नहीं किया है ऑप्शन फर्स्ट को, तो आपका, आपका जो अपॉइंटमेंट है वो कैंसिल हो जाएगा, यानी कि आपको सीट नहीं मिलेगी, आपका रिजल्ट कैंसिल हो जाएगा। यदि आपको पहला इंस्टीट्यूट मिला है तो पहला इंस्टीट्यूट ही आपको सेलेक्ट करना है। नेक्स्ट बात करें अपन accept want to participate subsequent round if any institute allocation to upgrade other institute higher order preference at a time of allocation of where is no offer have been made. यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि अगर आपने चुना है, मान लो, मान लो आपने चुना है एम्स, एम्स जोधपुर, इसके बाद में नेक्स्ट एम्स भोपाल, ठीक है, भोपाल चुना है मान लो आपने, इसके बाद में रायपुर चुना है, ठीक है, रायपुर चुना है, तो अगर आपको एम्स भोपाल, अगर एम्स जोधपुर मिल गया, पहला वाला ही ऑप्शन मिल गया, तो पहले वाले ऑप्शन को आपको एक्सेप्ट कर लेना है। अगर आपने एक्सेप्ट नहीं किया है इसको तो आपका कैंडिडेचर कैंसिल हो जाएगा। अब सपोज करो आपको एम्स रायपुर मिला है, क्या मिला है आपको, एम्स रायपुर मिला है, तो आप इसको अपग्रेड, अपग्रेड करा सकते हैं, सेकंड राउंड की काउंसलिंग में जा सकते हैं। लेकिन अगर आपको फर्स्ट चॉइस मिल चुकी है तो आपको इसमें अपग्रेडेशन का ऑप्शन नहीं आएगा।
ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट बात करें यहाँ पर, यहाँ पे देखो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यही नोट लिखा है। देखो यहाँ पर if candidate offer offers post at time at offers at any time of institute does not select, ठीक है, यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट बात बोला है इन्होंने। अगर आपने जो स्पेसिफिक पीरियड है, अगर आपको इंस्टीट्यूट मिल गया है तो भी आपने ऑप्शन पहले को एक्सेप्ट नहीं किया है तो भी आपका कैंडिडेचर कैंसिल हो सकता है। समझ में आया? बात यह है कि अगर आपने आ, जो डेट है उस डेट के अंदर आपको क्या है कि इसमें ऑप्शन को सेलेक्ट करना होगा। अगर ऑप्शन में आपने एक्सेप्ट नहीं किया है, अगर आप भूल गए एक्सेप्ट करना, तो समझ लो आपका कैंडिडेचर कैंसिल हो जाएगा। इसलिए आप वीडियो को जरूर देखें, पूरा एंड तक देखें, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं अपन यहाँ पर। अगर आप यहाँ पर देखो, मैंने अभी यही बोला था कि अगर आपको आपको इंस्टीट्यूट मिल चुका है, आपने पहला ही भरा है, आपको इंस्टीट्यूट मिल चुका है, तो आपको मैंडेटरी है कि आपको ऑप्शन फर्स्ट ही चूज करना है। अगर सेकंड राउंड में आपको जाना है तो सेकंड राउंड के अंदर आपको क्या है, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का चे जो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का जो डीडी है वो आपको जमा करना पड़ेगा, ठीक है। ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का ये रिफंडेबल है और इसको आपको जमा करना पड़ेगा। इसके बाद में सेकंड राउंड काउंसलिंग में आप भाग ले सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि जो डेट है उसके अंदर ही सारी प्रोसेस होगी। अगर जो डेट दिया है, कौन सी डेट दिया है, चौबीस, कितना दिया है यहाँ पर, यहाँ पर यहाँ डेट दिया है वो 21 जनवरी से लेकर 25 जनवरी तक का जो डेट दिया है उसके बीच में ये सारी प्रोसेस आपको करना है। अगर आपने ये नहीं किया है तो आपका कैंडिडेचर कैंसिल हो सकता है, यानी कि आपका अपॉइंटमेंट कैंसिल हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट बात करें अपन तो बाकी तो डॉक्यूमेंट है जो आप डॉक्यूमेंट को आपको अपलोड करना पड़ेगा, आईडी प्रूफ, डे एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट, ठीक है, फिजिकल हैंडीकैप्ड का सर्टिफिकेट, एडमिट कार्ड, ये सारी चीज़ें हैं। ये तो एक और इम्पोर्टेंट बात है, इसमें दो फोटोज फोटो भी मांगे हैं यहाँ पर, ठीक है। तो ये तो सारे आपको अपलोड करना पड़ेगा जो कि एडवर्टाइजमेंट में दे रखा है, ठीक है। तो थैंक यू दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।